तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे इसी के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको कर नहीं जिए क्योंको रोज मैं आपके लिए ऐसी इच्छे वीडियो लेकिया दार्यात कहूं असलाव में दोस्तों मेंना महसान और आप देख रहे हैं डेली टुटोरियल्स आज से पहले मैंने आपके लिए बहुत सी रिसर्च कीवर्ड रिसर्च वीडियो तो बनाई हैं मगर आज यह मैं एक कंप्रीज ने बहुत से लोगों के माइंड में होती है कि भाई स्यू क्या ह होती है और एक सम्म क्या होती है तो आज की वीडियो में को क्लियर करेंगे डू से स्क्राइब टुटोरियल्स एंड चर्न ओन नोटिफिए वेनेवर दफ वीडियो अप्लोड़िए सबसे पहले लें अस्यों के बारे में यह स्यों जो है यह स्यों आपके पास जितने सब्स लाएं। था सब जिनटो करते हों कि मगर कोई भी सब्सक्राइब करते हैं उसका अफ्के यहां और निकलते हैं कि और अवह सब्सक्राइब कोई नगाल पह उत्क कुम्टें कैसे सब्सक्राइबरीं है तो हम क्या करते हैं हमारा है was सभी स्रेव करते हैं कि यह हमने उपında कि उद्ч होते हैं तो हम क्या करते हैं मुस्कों अच्छे सेॉप्तिमाइज करते हैं और burse पहले जहाए होता है कि हमारी ग्राइब करता है तो वहां पर मिलियं आप रिजर्स आ जाते हैं तो कि जिसने कि ब्लॉग को उसका पहले नंबर पर लिंक आ जाता है तो क्या होता है कि यूजर्स के पास वही लिंक आता है और उसके बहुत ज्यादा फाइदा है वह आपको पता होगा नहीं तो मैं आने वाले वीडियो इंश्याला जूरूर बता दूँगा जिस सर्चरच मार्कीटिंग ऑने निए मार्केटिंग करते हें ame क्यूभ करते हैं गूगल बिंग को प्लेटफॉर्म header हम प्रेश करें पहले नमबर पर हम लिंक आपको परेदे देंगे तो एक्षुली कहता है यह पेड अड़र्टाइजमेंट होती है उन लोगों के लिए जो के सर्च इंजन पर कोई डेटा सर्च करते हैं आप क्या करते हैं आप गूगल और बिंग को पैसे देते हैं कि जैसे कोई सर्च करें या लेटेस्ट मॉबाइल 2018 सर्च करें तो आपका जो है वो सेलिंग जो लिंक है आपका जो ब्लॉग है जो आपने आर्टिकल लिखा हुआ है जो भी है वह पहले नंबर पे पेड आड़र्टाइजमेंट में शो हो जाए तो उसका फाइदा की होता है उसका करने की जूरत नहीं है बेसे कलिकिंग कीवर्ट की किवर्ट के निप्र होता है तो उसका फाइदा ध्यूकंट confined है जो टार्गेटेड ओडियंस है वो सर्च इंजन से अपनी वेबसाइट पर ले जाते हैं चलिए तो होगे स्यम अब मैं आपको एक मज़री चित बज़ता हूं वो है स्यम्म याप रोज मरा की जिन्दिगे में जो बढ़े तो क्या है कि वह बड़ी मार्केट है वो क्या है स्यम्म भी है सोशल मीडिया मार्केटिंग अब इतने लोग आपके पास अवेलेबल हैं उनकी डिफरेंट इंट्रस्ट है वो डिफरेंट सर्च करते हैं डिफरेंट ग्रॉप्स जो है आप उनकी पेस पे उनको अपने जो है बलॉग या आर्टिकल का लिंक दिखाना चाते हैं आप उनके पास अपनी बात पहुंचाना चाते हैं या कुछ भी हो सकते हैं आपने जिस चीज़को भी टार्गीट करना है और जो भी रिजटों बचाना है यह आप पर डिपैंड तो basically क्या फाइदा होता है SMM का social media marketing का वो यह कि आपकी जो specific audience है और जो आपकी target result है आप उसको achieve कर पाते हैं और इसकी cost सबसे काम होती है अब social media marketing का basically फाइदा गया मैं उको बता दूँ कोई नुकल जैसे ही मैं वीडियो बना रहा हूं और मैं अपनी वीडियो स्टुडेंट सब पहुचाना चाता हूं ठीक है अब जितने भी software engineering के students है अगर मैं Facebook पे इस वीडियो को कर दूँ अपलोड और मैं अपने page पे जो है target audience में जाकर university के students को select कर दो जो कि software engineering में इंट्रस्ट रखते हैं तो क्या होगा मेरी यह वीडियो उन तक महुच जागी जब यह वीडियो उन तक पहुचेगी तो क्या होगा उनकी इंट्रस्ट है कि वो इसके बारे में जाने तो क्या होगा कि वो मेरी वीडियो को live करेंगे मे सकते हैं आप टूइर्स लग सकते हैं अपनी वेबसेट के फिल्ने नमबर पर राइट तरहाने के लिए मगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग करते हैं फेस्बुक पर ऐड़ चलाते हैं यह जितने भी और सोशल मीडिया प्लेटफॉम्स यूट्यूब पर आड़ लाते हैं तो वहां पर क्योंता है कि आप अपने टार्गेट आडियंस तक अपनी बात इसली पहुंचा सकते हैं तो दोस्तों मैं तो आपको इसके बारे में बता रहा हूँ अब आपने क्या करना है इस वीडियो को दूसरों को से शेयर क्योंकि शेयरिंग और आप मेरी वीडियो कर दें लाइक अगर आए पसंद और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको कोई भी क आप नीचे कमेंट बाक्स में पूछ सकते हैं वीडियो देखने का शुक्रिया धोओं में याद रखेंगा अल्ला आपीज